नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का KarmVeer(ICS) में, जहां पर मैं मधु पूरी indianpolity को M.C.Q वाइज कवर करा रही हूं। आज का लेक्चर नंबर 52 है जो कि बेस्ड है द पार्लियामेंट पे। आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर indianpolity आपके सिलेबस में है तो ये पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस पूरी की पूरी प्लेलिस्ट को कम से कम 3 से 4 बार ज़रूर देखें, जिससे कि जब आप एग्जामिनेशन हॉल में जाएं और वहाँ पे पॉलिटी क्वेश्चंस को सॉल्व करने बैठें तो आपके लिए काफ़ी ईजी हो और आप अच्छे से वहाँ पे अटेम्प्ट कर पाएँ। पॉलिटी काफ़ी स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है, बट उसके लिए ज़रूरी है कि आप निरंतर क्वेश्चंस का अभ्यास करते रहें और निरंतर क्वेश्चंस के अभ्यास के लिए ही ये पूरी की पूरी क्वेश्चंस की प्लेलिस्ट आपके लिए तैयार की जा रही है। तो आप पूरी की पूरी प्लेलिस्ट को अच्छे लगन से और उसको अच्छे तरीके से प्रिपेयर करके अटेम्प्ट कीजिए और उसके बाद एग्जामिनेशन हॉल में जाके 100% पॉलिटी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करके आइए। इसी उम्मीद के साथ चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। Question number 1, who has had the power to make rules for carrying out the purpose of the Scheduled Caste and the Scheduled Tribe Prevention of Atrocities Act 1989? अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 के उद्देश्यों को पूरा करने के लिए नियम बनाने की शक्ति किसके पास होती है? आपके ऑप्शन हैं ए द स्टेट गवर्नमेंट राज्य सरकार, बी द सेंट्रल गवर्नमेंट केंद्र सरकार, C both A and B दोनों ए और बी, या डी द सुप्रीम कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट। तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option B the central government. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 2, offences committed by any public servant under section 3 of the Scheduled Caste and Scheduled Tribe Prevention of Atrocities Act 1989 provides for minimum punishment of. SC और एसटी अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 की धारा 3 के तहत किसी लोक सेवक द्वारा किया गया अपराध न्यूनतम सजा का प्रावधान करता है। आपके ऑप्शन हैं A 3 month, B 6 month, C 1 year, D none of the above. तो दूसरे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी 1 ईयर। अगर कोई भी पब्लिक सर्वेंट, कोई भी पब्लिक सर्वेंट अगर ऑफेंस कमिट करता है एससी और एसटी के तहत, प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटीज एक्ट के तहत, तो उसे मिनिमम 1 साल की सजा का प्रावधान दिया गया है इस एक्ट में। तो क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर हो जाएगा option C.
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number three, the state government can specify a court of session to be a special court to try the offences under the Scheduled Caste and Scheduled Tribes Prevention of Atrocities Act 1989 with the concurrence of the राज्य सरकार किसकी सहमति से अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 के तहत अपराधों की सुनवाई के लिए एक विशेष न्यायालय के रूप में सत्र न्यायालय को निर्दिष्ट कर सकती है? आपके ऑप्शन हैं A governor, B chief justice of high court, C session जज of concern district, D ministry of law. तो तीसरे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option B chief justice of high court. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number four, an appeal under Scheduled Caste and Scheduled Tribe Prevention of Atrocities Act 1989 shall lie from any judgment, sentence or order to the High Court. अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 के तहत किसी भी फैसले, सजा या आदेश के खिलाफ उच्च न्यायालय में अपील की जा सकती है। आपके ऑप्शन हैं A only on facts, B only on law, C both on facts and law, D none of the above. चौथे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C both facts and law, उसके खिलाफ ही हम लोग अपील कर सकते हैं। फोर्थ क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन सी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number five, the Scheduled Caste and Scheduled Tribes Prevention of Atrocities Act is a special provision for the advancement of scheduled caste and scheduled tribes which is based on which one of the following doctrines? अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की उन्नति के लिए एक विशेष प्रावधान है जो निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर आधारित है? आपके ऑप्शन हैं A doctrine of severability, B doctrine of preferred position, C doctrine of protective discrimination, D doctrine of harmonious construction. Option A क्या कह रहा है कि पृथक्करण का सिद्धांत, बी पसंदीदा स्थिति का सिद्धांत, सी सुरक्षात्मक भेदभाव का सिद्धांत, डी सामंजस्यपूर्ण निर्माण का सिद्धांत। तो पांचवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C doctrine of protective discrimination, सुरक्षात्मक भेदभाव का सिद्धांत।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number six, who is empowered for imposition and realization of a collective fine under Scheduled Caste and Scheduled Tribe Prevention of Atrocities Act 1989? SC और एसटी अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 के तहत सामूहिक जुर्माना लगाने और वसूली करने का अधिकार किसे है? आपके ऑप्शन हैं A district magistrate, B state government, C special court, D high court. तो छठे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी स्टेट गवर्नमेंट या राज्य सरकार। The power of imposition and realization of collective fine and for all other matter connected in addition in that under section 16 of SC and ST Act 1989 is vested in state government. मतलब ये पूरी की पूरी पावर किसको दी गई है? स्टेट गवर्नमेंट को, कि वो जुर्माना भी लगा सकता है और वसूली भी कर सकता है। तो सिक्स क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number seven, in a prosecution for an offence under the Scheduled Caste and Scheduled Tribes Prevention of Atrocities Act 1989, the court can presume which of the following? अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 के तहत किसी अपराध के लिए अभियोजन में अदालत निम्नलिखित में से क्या मान सकती है? आपके ऑप्शन हैं A abetment, B common intention, C common object, D all of the above. सातवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option D all of the above. उसमें उकसाना भी शामिल है, सामान्य इरादा भी शामिल है और सामान्य वस्तु भी शामिल है। सातवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number eight, which of the following section of the Scheduled Caste and the Scheduled Tribes Act 1989 provides for application of certain provisions of the Indian Penal Code? अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम 1989 की निम्नलिखित में से कौन सी धारा भारतीय दंड संहिता के कुछ प्रावधानों को लागू करने का प्रावधान करती है? आपके ऑप्शन हैं A section 12, B section 10, C section 6 या डी सेक्शन 8। आठवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी सेक्शन 6 या धारा 6 के तहत, जो इसमें भारतीय दंड संहिता के कुछ प्रावधानों को लागू करवाती है। एट्थ क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 9, under the schedule caste and schedule tribes prevention of atrocities act 1989, which of the following is barred? अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 के तहत निम्नलिखित में से क्या वर्जित है? आपके ऑप्शन हैं ए एंटिसिपेटरी बेल, अग्रिम जमानत, बी पोस्ट अरेस्ट बेल, गिरफ्तारी के बाद जमानत, सी बेनिफिट ऑफ प्रोबेशन, परिवीक्षा का लाभ, या D all of the above, उपरोक्त सभी। तो नाइन्थ क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option A anticipatory bail. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 10, under which of the following section of the scheduled caste and scheduled tribes act 1989 is anticipatory bail prohibited? अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम 1989 की निम्नलिखित में से किस धारा के तहत अग्रिम जमानत निषिद्ध है? आपके ऑप्शन हैं A section 16, B section 17, C section 18 या डी सेक्शन 19। दसवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी सेक्शन 18। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 11, an offence committed under the scheduled caste and scheduled tribes prevention of atrocities act 1989 shall be investigated by a police officer not below the rank of. अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 के तहत किए गए अपराध की जांच एक पुलिस अधिकारी द्वारा की जाएगी जो निम्न रैंक का नहीं होगा। आपके ऑप्शन हैं A sub inspector, B inspector, C deputy superintendent, D superintendent. ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 12, which of the following power is not provided to specified special court under scheduled caste and scheduled tribes prevention of atrocities act? अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम के तहत निर्दिष्ट विशेष न्यायालय को निम्नलिखित में से कौन सी शक्तियां प्रदान नहीं की गई हैं? आपके ऑप्शन हैं A forfeiture of property of a convict for an offence, किसी अपराध के लिए दोषी की संपत्ति की जब्ती।
B to authorise a person for extra investigation other than police, police के अलावा किसी अन्य व्यक्ति को अतिरिक्त जांच के लिए अधिकृत करना। C to remove a person from the area who is suspected of committing a crime, उस व्यक्ति को क्षेत्र से हटाना जिस पर अपराध करने का संदेह हो। D take measurement and photograph of a person who is suspected of committing a crime, उस व्यक्ति का माप और फोटो लें जिस पर अपराध करने का संदेह हो। तो बारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option B to authorise a person for extra investigation other than police, police के अलावा किसी अन्य व्यक्ति को अतिरिक्त जांच के लिए अधिकृत करना। बारहवें का आंसर क्या हो जाएगा? Option B. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 13, which of the following power a special court can not exercise under the schedule caste and schedule tribes prevention of atrocities act 1989? अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 के तहत एक विशेष न्यायालय निम्नलिखित में से किस शक्ति का प्रयोग नहीं कर सकता है? आपके ऑप्शन हैं A to remove a person, B to forfeit the property, C to take measurement of a person, D to impose collective fine. तेरहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option D to impose collective fine, सामूहिक जुर्माना लगाना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 14, in a prosecution for an offence under the Scheduled Caste and Scheduled Tribes Prevention of Atrocities Act 1989, the accused in his defence cannot take the plea that अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 के तहत किसी अपराध के लिए अभियोजन में अभियुक्त अपने बचाव में यह दलील नहीं दे सकता है कि आपके ऑप्शन से A the act was done in exercise of the right of private defence, यह अधिनियम निधि निजी रक्षा के अधिकार का प्रयोग करते हुए किया गया था। B he also belongs to the caste as that of the victim, वह भी पीड़िता की जाति से संबंधित है। C the act causes such a slight harm which could not be a subject of the complaint, अधिनियम इतनी मामूली क्षति का कारण बनता है जो शिकायत का विषय नहीं हो सकता है। D none of the above, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फोर्टीन्थ क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option D none of the above. अच्छा, जो एट्रोसिटीज़ एक्ट है 1989, ठीक है, तो इस एट्रोसिटीज़ एक्ट को आप लोग एक बार थॉरोली पढ़ लीजिएगा क्योंकि इससे कई सारे क्वेश्चंस फॉर्म हुए हैं। तो इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने से पहले आप एक बार इस पूरे के पूरे एक्ट के जो स्पेशल प्रावधान या जो प्रोविज़न है उनके बारे में आप लोग जानकारी रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Question number 15, a court of session specified a special court to try the offences under the Scheduled Caste and Scheduled Tribes Prevention of Atrocities Act for the purpose of providing. किसी सत्र न्यायालय को अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम के तहत अपराधों की सुनवाई के लिए विशेष न्यायालय के रूप में निर्दिष्ट किया गया है। आपके ऑप्शन हैं A speedy trial, B time bound trial, C special protection to victim, D all of the above. तो पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option A speedy trial provide किया गया है। फिफ्टींथ का आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 16, under which one of the following section of the Scheduled Caste and the Scheduled Tribes Rule 1995 Constitution of District Level Vigilance and Monitoring Committee has been provided? अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति नियम 1995 की निम्नलिखित में से किस धारा के अंतर्गत जिला स्तरीय सतर्कता एवं निगरानी समिति के गठन का प्रावधान किया गया है? आपके ऑप्शन हैं A section 18, B section 19, C section 17 या डी सेक्शन 16। तो सोलहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी सेक्शन 17। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 17, the government enacted the Panchayat extension to schedule area PESA Act in 1996. Which one of the following is not identified as its objective? सरकार ने 1996 में अनुसूचित क्षेत्रों में पंचायत विस्तार पेसा अधिनियम लागू किया। निम्नलिखित में से कौन सा इसके उद्देश्य के रूप में पहचाना नहीं गया है? आपके ऑप्शन हैं A to provide self governance, स्वशासन प्रदान करना, B to recognise traditional right, पारंपरिक अधिकारों को मान्यता देना, C to create autonomous region, स्वायत्त क्षेत्र बनाना, D to free tribal peoples from exploitation, आदिवासी लोगों को शोषण से मुक्त करना। तो सत्रहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option T C to create autonomous region. Seventeenth का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 18, the Right to Information Act of Parliament receive the assent of the President of India on. संसद के सूचना का अधिकार अधिनियम को भारत के राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुई। आपके ऑप्शन हैं ए 15 मई 2005, बी 5 जून 2005, सी 15 जून 2005, डी 12 जून 2005। तो अठारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी 15 जून 2005।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 19, the right to information is, सूचना का अधिकार है। Option A a fundamental right, B a legal right, C both A and B, D neither A nor B. तो नाइनटीन्थ क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C both A and B. जो राइट टू इन्फॉर्मेशन ये एक मौलिक अधिकार भी है और एक कानूनी अधिकार भी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 20, which one of the following statement is true about right to information? सूचना के अधिकार के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? आपके ऑप्शंस हैं A it is a political right, B it is a constitutional right, C it is a legal right, D it is a social right. तो बीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C it is a legal right. ठीक है, ऑप्शन सी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 21, which of the following terminology is are mentioned in the preamble of preamble of the Right to Information Act 2005? A transparency of information, B revelation of information, C informed citizenry, D paramountcy of the democratic ideal. Select the correct answer using the code given below. निम्नलिखित में से कौन सी शब्दावली सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 की प्रस्तावना में उल्लिखित है? ए सूचना की पारदर्शिता, बी सूचना का प्रकटीकरण, सी सूचित नागरिक या डी लोकतांत्रिक आदर्श की सर्वोच्च परि सर्वोपरिता। तो नीचे दिए कोड का करके सही उत्तर का आपको चुनाव करना है। तो 21वें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा बताइए? 21वें क्वेश्चन का आंसर, इसमें जो चारों के चारों जो चीज़ें हैं, transparency of information, revelation of information, informed citizenry और paramountcy of the democratic ideal, ये चारों के चारों चीज़ें ही राइट टू इन्फॉर्मेशन के टर्मिनोलॉजी में मेंशन की गई है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option D A B C D. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 22, right to information act was passed in the year. सूचना का अधिकार अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? आपके ऑप्शन हैं ए 2001, बी 2004, सी 2005 या डी 2002। 22 क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी 2005। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Question number 23, consider the following statement about the Right to Information Act 2005 and select one which has not been provided for और is specially exempted. सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और एक का चयन करें जिसके लिए प्रावधान नहीं किया गया है या विशेष रूप से छूट दी गई है। आपके ऑप्शन हैं A, it is not applicable in the state of Jammu and Kashmir, ये जम्मू और कश्मीर राज्य में लागू नहीं। B, an applicant making request for information will have to give reason for seeking information, सूचना के लिए अनुरोध करने वाले आवेदक को सूचना मांगने का कारण बताना होगा। C, removal of chief chief information commissioner, मुख्य सूचना आयुक्त को हटाना। D, every information commissioner shall hold office for a term of 5 year until the age of 65 year which is earlier. प्रत्येक सूचना आयुक्त 5 वर्ष की अवधि या 65 वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो पद पर रहेगा। तो तेईसवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C, removal of chief information commissioner, ये कोई भी प्रावधान इसमें नहीं दिया गया है। तो 23 क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 24, which of the following is related to Right to Information Act 2005? निम्नलिखित में से कौन सा सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 से संबंधित है? आपके ऑप्शन हैं A, Lily Thomas versus Union of India, B, Nandini Sundar versus State of Chhattisgarh, C, Namit Sharma versus Union of India या D, none of the above. चौबीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C, Namit Sharma versus Union of India. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 25, consider the following statement. Assertion, the Right to Information Act has in general been responsible for increasing the sense of responsibility in bureaucracy. Reason, it still has miles to go to create a desired impact. Select the correct answer from the code given below. निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। दावा, सूचना का अधिकार अधिनियम आमतौर पर नौकरशाही में जिम्मेदारी की भावना को बढ़ाने के लिए जिम्मेदार रहा है। कारण, वांछित प्रभाव पैदा करने के लिए अभी भी मीलों चलना बाकी है। तो नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का आपको चुनाव करना है। तो क्या बता रहा है इस क्वेश्चन में कि आपको कौन सा स्टेटमेंट सही है, रीजन सही है कि नहीं। स्टेटमेंट ए असर्शन क्या correct, the Right to Information Act has in general been responsible for increasing the sense of responsibility in bureaucracy, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और रीजन क्या कह रहा है कि it still has miles to go to create the desired impact, ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो बोथ ए एंड are तो ट्रू है, लेकिन जो क्या है आर जो है वो असर्शन ए की पूरी तरीके से व्याख्या नहीं कर रहा है। तो both A and R are true and R is not the correct explanation of A. Option B इसका राइट आंसर हो जाएगा।
इस तरीके से हमने आज सेट ऑफ 25 क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया है। अगर आप सभी को ये सीरीज़ अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए KarmVeer ICS को, और अपने फीडबैक को भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कीजिए, जिससे कि हम आप सभी के लिए और भी बेहतर और क्वालिटी लेक्चर्स ला सकें। Thank you, thank you for watching.